भूरा भालू दुन्या का सबसे बड़ा शिकारी है। सबसे बड़े भूरे भालू आमतोर पर नर होते हैं और आसानी से 600 पाउंड तक बढ़ सकते हैं और कंधे तक 4 फीट तक खड़े हो सकते हैं। साथ ही भूरे भूरे भालू की सबसे बड़ी उपप्रजाती कोडियाग भालू के रूप में जानी जाती हैं। से अधिक लंबे होते हैं भेडियों की प्रजातियां अलग-अलग होती हैं लेकिन लकड़ी का भेडिया ग्रे वुल्फ उत्तरी गोलाड में सबसे आम हैं वे आम तोर पर कंधे पर धाई फीट खड़े होते हैं और वजन सत्तर से एक सौपचास पाउंड के बीच होता है व्यक्तिगत रूप से भेडिये घडियाल भालू की तुलना में बहुत छोटे होते हैं विशेश रूप से कोडिया ग्रिजली लेकिन भेडिये एक जुन्ड के रूप में शिकार करते हैं अधिकांच समय भालू जब भी संभव हो अन्य जानवरों से बचना पसंद करते हैं विशेश रूप से बुद्धिमान जानवरों में से कुछ हैं उनके विख्षिप्त मस्तिष्ट का मूल कारण भेडिये निरणय ले सकते हैं एक जुन्ड के रूप में शिकार कर सकते हैं घात लगा सकते हैं और सामाजिक संकेतों को समझ सकते हैं हालांकी भूरा भालू बुद्धिमान और सर्वोच्च शिकारी होते हैं लेकिन वे जितना हम समझते हैं उससे कहीं अधिक अवसरवादी होते हैं अधिकान्ज समय भालू जब भी संभव हो अन्य जानवरों से बचना पसंद करते हैं जो कुछ भी वे खा सकते हैं हालांकी भालू अगर वास्तव में चाहता है तो फन सकता है उसके पास युद्ध में वास्तव में कोई रण्मीती नहीं है यह दूसरों को डराने के लिए अपनी ताकत और आकार का उप्योग करता है दूसरी और भेडिये दुन्या के सबसे रण्मीतिक शिकारी हो सकते हैं एक जुन्ड के रूप में शिकार करते हुए भेडियों को जाल और घात लगाने के लिए जाना जाता है भालू के कई अनुकूलन है जो उन्हें इतना दुर्जे दुश्मन बनाते हैं सबसे पहले वे मजबूत है भेडियों के कुछ शिकारी अनुकूलन भी होते हैं उनकी सबसे अच्छी विशेशताओं में से एक बहुत लंबी दूरी तक डौडने की उनकी क्षमता है कुछ जानवर एक भेडिये से आगे निकल सकते हैं एक फाइदा जो वे अक्सर शिकार का पीछा करते समय उप्योग करते हैं जैसे मूस और एल्क उनकी मौत के लिए इसके अतिरिक्त भेडियों के पास लगभग 500 PSI का काटने का बल होता है हालांकि उनके पंजे भालू की तरह तेज नहीं होते हैं भालू और भेडियों की भावनाओं पर कितना पहरा है इसे देखते हुए दोनों पक्षों के लिए दूसरी तरफ एक बूंद पाना मुश्किल होगा एक बार जब भालू वास्तव में ठक जाते हैं तो भेडिये कुछ और घूंट लेने लगते हैं यहीं से लडाई का रुख बदल जाता है एक स्वाइब के साथ भालू एक भेडिये को मारने में सक्षम होता है फिर जैसे ही में दोबारा कोशिश करते हैं भालू और भेडियों को निकाल लेता है अपने लाप के बावजूद भेडियों के पास भालू को मारने का कोई तरीका नहीं है, भले ही उनका पल्ला भारी हो एक ठका हुआ भालू एक भेडिये के लिए जानलेवा खत्रा होता है, लेकिन एक भेडिया एक भालू के लिए कभी भी वास्तविक खत्रा नहीं होता है अगर भेडिये हमला करना जारी रखते हैं, तो भालू अंत्ता उन पर हावी हो जाएंगे अंत में एक विशाल भूरा भालू पूरी तरह से ठक कर बाहर आ जाएगा शायद थोड़ा खून से सना हुआ लेकिन मृत भेरियों के घेरे में अन्यथा अस्वस्थ